हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे राजस्थानी किचन में स्वागत है। आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी वेजिटेबल इडली। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती हैं और हम इसे डाइट में भी खा सकते हैं। आप अगर हल्का खाना चाहते हैं तो आप ये वेजिटेबल इडली ज़रूर ट्राई करना। इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है ना कि आप यकीन नहीं मानोगे। अगर आपने इस तरह से एक बार बना ली ना तो आप बार बार इसी तरह से बनाएँगे और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनती है, मुँह में चाहते ही घुल जाने वाली वेजिटेबल इडली है। आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर आपको तोड़ के भी दिखाई है, कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है, कितनी अच्छी है और दिखने में भी कितनी अच्छी दिख रही है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। इडली बनाने के यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया है, फिर हम लेंगे सूजी। आज हम सूजी से ही बनाएँगे। मैं इसमें छाछ डालूँगी, आप चाहो तो यहाँ पर दही का यूज़ भी कर सकते हो, बट मैंने यहाँ पर दही का यूज़ नहीं किया है, छाछ का यूज़ किया है। अगर आप दही डालोगे ना तो दही के अंदर पानी मिक्स करके डालना। मैंने यहाँ पर छाछ डाली है, इसीलिए मैं यहाँ पर पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करूँगी, डायरेक्ट ही छाछ ही डालूँगी। छाछ डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे चम्मच की हेल्प से। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे रेस्ट के लिए रखेंगे, क्योंकि सूजी फूलती है ना, तो हमें इसे 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखना होता है। और आप यहाँ पर इस डो को पतला ही रखना, क्योंकि सूजी फूलेगी ना तो टाइट हो जाएगा। तो आप इसे फर्स्ट में थोड़ा सा पतला रखना, और ये वैसे तो अपने आप ही टाइट हो जाता है। आप इसे पहले से ही टाइट रखेंगे ना तो बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा। और आप देख सकते हो कि हमारा डो पतला है और हम इसे ढक के 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे। तब तक के लिए हम सब्जियां कट करेंगे, क्योंकि हम वेजिटेबल इडली बनाने वाले हैं। तो वेजिटेबल इडली में हम यहाँ पर सब्जियाँ डालेंगे और आप यहाँ पर कोई सी भी सब्जी डाल सकते हो। ऐसा नहीं है कि हम यहाँ पर फिक्स ही सब्जियाँ डालेंगे। वेजिटेबल इडली में आप आपको जो भी पसंद है वो सब्जियाँ डाल सकते हो। मेरे पास यहाँ पर गाजर थी, एक प्याज, मैंने यहाँ पर एक टमाटर, दो से तीन हरी मिर्च, थोड़े से मटर ले लिया। मेरे पास यही सब्जियाँ थी तो मैंने यही ले ली। अगर आपके पास यहाँ पर और भी सब्जियाँ हैं तो आप यहाँ पर ले सकते हो और आपको जो भी पसंद है वो सब्जियाँ इसमें डाल सकते हो, आपके टेस्ट के, आपके पसंद के अकॉर्डिंग। मेरे पास जो सब्जियाँ थी मैंने वो ले ली हैं। तो मैंने यहाँ पर गाजर को अच्छे से छील लिया है, फिर मैंने प्याज को भी छील लिया है, टमाटर ले लिया है मैंने, दो से तीन हरी मिर्च ले ली है, मटर को मैंने एक एक करके सारे दाने निकाल लिए हैं। फिर हम यहाँ पर गाजर को कट करेंगे। मैं यहाँ पर मीडियम साइज़ में गाजर को कट कर लूँगी। हमें यहाँ पर क्या है कि ज़्यादा मोटा या बारीक भी नहीं कट करना है, थोड़े से मीडियम साइज़ में हम गाजर को अच्छे से कट कर लेंगे। गाजर को कट करने के बाद मैं कट करूँगी यहाँ पर हरी मिर्च। फिर हम प्याज और टमाटर को इनको भी कट कर लेंगे बारीक बारीक, ज़्यादा मोटा या ज़्यादा बारीक भी नहीं, थोड़ा सा मीडियम साइज़ में अच्छे से कट कर लेंगे। और आप यहाँ पर आपके अकॉर्डिंग सब्जियाँ ले सकते हो। मेरे पास जो भी सब्जी अवेलेबल थी ना, मैंने वो ही सब्जियाँ यहाँ पर ले ली हैं।
और ये वेजिटेबल इडली बहुत टेस्टी लगती है, हम इसे डाइट में भी खा सकते हैं। अगर आप हल्का खाना पसंद कर रहे हो, अगर आप रोज़ रोज़ भारी खाना खा के बोर हो गए हो तो आप ये vegetable idli ज़रूर ट्राई करना। हफ़्ते में आप यह दो से तीन बार ज़रूर बना के खाएँगे अगर आपने एक बार इस तरह से बना के खा ली तो। यहाँ पर मैंने, आप देख सकते हो कि एक एक करके सारी सब्जियों को कट कर लिया है। अब सिर्फ़ टमाटर बचा हुआ है, हम यहाँ पर टमाटर को भी कट कर लेंगे। और आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि न्यू अपडेट आप तक ज़रूर पहुँच सके। यहाँ पर हमारी सारी सब्ज़ियाँ कट हो गई हैं, मीडियम साइज़ में मैंने सारी सब्जियों को अच्छे से कट कर लिया है। तो चलिए हमारी सूजी भी अच्छे से फूल गई है। जब तक हमने सब्जियों को कट किया है तब तक हम आपको दिखाते हैं। एक बार इसे फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे। हमारा डो पहले कितना पतला था और कितना गाढ़ा हो गया है, क्योंकि सूजी अच्छे से फूल गई है ना, इसीलिए यहाँ पर डो गाढ़ा हो गया है। सूजी फूलती है ना तो हमें डो को पहले पतला ही रखना होता है। मिक्स करने के बाद हम इसमें वेजिटेबल्स डाल लेंगे। जो भी सब्ज़ी हमने कट करी वो, पहले मैंने यहाँ पर डाल लिया है टमाटर, गाजर। पहले मैंने टमाटर को डाला है, सॉरी, फिर प्याज डाल लेंगे, फिर हरी मिर्च डाल लेंगे, फिर यहाँ पर हम साथ ही में गाजर और मटर भी डाल लेंगे। सारी वेजिस डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। धीरे धीरे करके हम सब्जियों को सूजी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कमेंट में ज़रूर बताना कि आज की जो सूजी की जो इडली है ना वेजिटेबल वाली, वो आपको कैसी लगी। और आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपने एक बार इस तरह से इडली बना के खा ली ना तो आप हफ़्ते में चार से पाँच दिन यही इडली खाएँगे। अब हम यहाँ पर डालेंगे नमक स्वाद के अकॉर्डिंग। मैं यहाँ पर थोड़ी सी लाल मिर्च भी डालूँगी, क्योंकि हरी मिर्च वैसे मैंने डाली है, लेकिन हरी मिर्च मैंने दो तीन ही डाली है और थोड़ी सी कम तीखी वाली है ना तो मैं यहाँ पर थोड़ी सी लाल मिर्च और यूज़ करूँगी। अब हम इसमें एक तड़का लगाएँगे, उससे इसका फ्लेवर और ज़्यादा अच्छा आएगा, बहुत अच्छा आएगा। तड़का लगाने के लिए मैंने यहाँ पर एक तड़का पेन ले लिया है, थोड़ा सा इसमें ऑयल डाल लेंगे और गैस पे चढ़ा देंगे ऑयल गर्म होने को। और फिर मैंने तड़का लगाने के लिए यहाँ पर ले ली है थोड़ी सी उड़द दाल, थोड़ी सी चने की दाल और राई। आपके पास यहाँ पर कड़ी पत्ते हो तो आप यूज़ कर सकते हो, मेरे पास यहाँ पर कड़ी पत्ते नहीं थे तो मैंने नहीं डाले हैं। और तेल गरम हो गया है तो हम ये सारी चीज़ें जो हमने तड़का लगाने के लिए ली थी वो इस तड़का पेन में डाल लेंगे।
और एक दो मिनट तक मीडियम आंच पर इसे अच्छे से पका लेंगे दाल को। तड़का लगाने के लिए हमें यहाँ पर एक दो मिनट तक अच्छे से दाल को पकाना पड़ेगा। और आप देख सकते हो कि हमारी दाल अच्छे से पक गई है तो अब हम इसमें लगा लेते हैं तड़का। इस तड़के से ना इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तड़का लगाने के बाद फिर से हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर ना मुझसे थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा हो गया था तो आप अगर ऑयल खाना कम पसंद करते हैं तो आप यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल भी ले सकते हैं। मुझसे ना थोड़ा सा ज़्यादा डल गया था। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम लास्ट में इसमें डालेंगे इनो। आप चाहो तो यहाँ पर बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर जो भी डाल सकते हो, बट इनो से बहुत अच्छा टेस्ट आता है और इनो से क्या होता है कि सूजी बहुत अच्छे से फूलती भी है और सॉफ्ट भी ज़्यादा बनती है। इनो डालने के बाद ऊपर से थोड़ा सा पानी डालेंगे इनो के ऊपर और फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फटाफट से इस, इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। इनो को ना अंदर फटाफट ही मिक्स कर लेंगे ताकि वो अच्छे से सारे में मिक्स हो जाए बैटर में। और इस बैटर को हम रखेंगे साइड में और यहाँ पर हम ले लेंगे इडली स्टैंड। इडली स्टैंड लेने के बाद हम इसे ऑयल से ग्रीस नहीं करेंगे। आप चाहो तो यहाँ इसे ऑयल से ग्रीस भी कर सकते हो, बट मैं इसे ऑयल से ग्रीस नहीं करूँगी। इससे क्या होता है कि आप इसमें हमने ऑयल डाला है ना तो हम इसे ऑयल से ग्रीस नहीं करेंगे ना तो भी ये नहीं चिपकेगी। और आप चाहो तो कर भी सकते हो, देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर ऑयल से ग्रीस नहीं किया है। और आप लास्ट में ज़रूर देखना कि हमारी इडली इसके बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी और बहुत ज़्यादा अच्छी बनेगी। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं किस तरह से इसमें बैटर भर रही हूँ। यहाँ पर हमें थोड़ा थोड़ा ही भरना है क्योंकि हमारी इडली फूलेगी ना तो हम यहाँ पर कम कम ही इसमें बैटर भरेंगे। इसी तरह से हम एक एक करके सारे में भर लेंगे। आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताना और मेरे वीडियो को लाइक भी करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना। और ऐसी ही न्यू न्यू रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर एक एक करके सारे में भर ली है। ज़्यादा ज़्यादा नहीं भरना है क्योंकि बाद में हमारी इडली फूलती है ना। अब यहाँ पर मैं एक एक करके इसमें रख लूँगी और मैंने नीचे इसमें पानी डाला है। आप पानी डालना बिल्कुल भी ना भूलें। एक एक करके हम इसमें अच्छे से सेट कर लेंगे इन सबको।
अच्छे से सेट करने के बाद इसका ढक्कन लगा लेंगे और इसे चढ़ा देंगे गैस पे। गैस पे चढ़ाने के बाद हम इसे 15 से 20 मिनट तक अच्छे से पकने देंगे इडली को। 15-20 मिनट में इडली अच्छे से पक जाती है। वैसे तो इडली बनने में सिर्फ 10 मिनट ही लगते हैं, लेकिन हमारी जो वेजिटेबल इडली है ना तो इसे थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि हमारी सब्जियों को भी पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। आप देख सकते हो कि इडली कितनी अच्छी फूल गई है। 15-20 मिनट बाद में हम देखेंगे, जब हमने भरा था तब कितनी कम थी और कितनी अच्छे से फूल के ऊपर तक आ गई है। हम एक एक करके सारी को बाहर निकाल लेंगे। और देखिए आप दिखने में भी कितनी अच्छी दिख रही है। खुशबू तो वाकई में बहुत अच्छी आ रही है, खाने में बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनी है और मुंह में जाते ही घुल जाने वाली इडली बनी है हमारी। अब हम यहाँ पर एक एक करके प्लेट में निकाल लेंगे। दिखने में भी कितनी अच्छी दिख रही है ना वेजिटेबल इडली, कलरफुल। और जो हमने इसमें तड़का लगाया है ना उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें तड़के से। और आप देखिए यहाँ पर एक एक करके मैं प्लेटिंग कर लेती हूँ। कितनी अच्छी दिख रही है ना हमारी ये वेजिटेबल इडली। आपने कभी नहीं ट्राई की है ना तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। और जब भी कुछ हल्का खाने का मन करे ना तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। अगर आपने एक बार ट्राई की ना तो आप हफ्ते में चार से पाँच दिन यही बनाएंगे। और आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर आपको तोड़ के भी दिखाई है, ये कितनी सॉफ्ट बनी है और मुंह में जाते ही घुल जाने वाली। और ये वेजिटेबल इडली ना बहुत अच्छी लगी थी मुझे। और वाकई में अगर आप भी ज़रूर ट्राई करेंगे ना तो गारंटी है मेरी, आप हफ्ते में कम से कम चार से पाँच दिन ये वेजिटेबल इडली ज़रूर बनाएंगे। और आप इसे अपनी डाइट में भी शामिल कर सकते हो, इस, इससे कोई नुकसान नहीं होता। बस आप यहाँ पर ऑयल थोड़ा सा कम डालना, बस बहुत ही अच्छी बनती है ये वेजिटेबल इडली। और आपने कभी नहीं बनाई तो आप एक बार ज़रूर बनाना, कितनी अच्छी दिख रही है, कलरफुल, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगी थी ये।